Hello everyone, welcome back to this channel. So friends, NCERT sixth class का हमारा चैप्टर थर्ड है पृथ्वी की गतियाँ, जियोग्राफी का इम्पोर्टेंट चैप्टर, जिसमें से आपके काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। सो वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है पृथ्वी की गतियाँ। देखिए दो तरह की होती हैं, एक है घूर्णन और दूसरा है परिक्रमण। अपने एक्सिस पर घूमना है ना, जैसे मान लो ये बिंदु है और इस पर ही जो है पृथ्वी घूम रही है तो वो क्या कहलाता है, घूर्णन। और अगर इसके चारों ओर जो है गति चल रही है तो उसको कहते हैं परिक्रमण। तो इसको जो है हम अच्छे से समझ लेते हैं। अपने एक्सिस पर घूमना, अपने अक्ष पर घूमना वो कहलाता है घूर्णन। और सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्ष में पृथ्वी की गति को क्या कहते हैं, परिक्रमण। पृथ्वी पृथ्वी का अक्ष जो है, एक्सिस जो है, एक काल्पनिक रेखा है जो इसके कक्षीय स्थल से कक्षीय सतह से छियासठ वन बाई टू डिग्री का कोण बनाती है। वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे कक्षीय समतल कहते हैं। पृथ्वी जो है सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है, है ना, आपको सभी को पता है सूर्य जो है सूर्य पृथ्वी सूर्य से प्रकाश प्राप्त करती है और पृथ्वी का जो आकार है वो गोले के समान है। आगे बढ़ते हैं। इसीलिए एक समय में सिर्फ जो है इसके आधे भाग पर ही सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है। सूर्य की ओर वाले भाग में दिन होता है और जब दूसरा भाग सूर्य से दूर होता है तो वहाँ रात होती है। ग्लोब का वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे क्या कहते हैं, प्रदीप्ति वृत्त। क्या कहते हैं, प्रदीप्ति वृत्त। आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी जो है अपने अक्ष पर यानी एक्सिस पर एक चक्कर पूरा करने में लगभग चौबीस घंटे का समय लेती है ना। एक दिन में कितने घंटे होते हैं, चौबीस दिन, ना सॉरी एक घंटे में, ना सॉरी एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। तो अपने एक्सिस पर चक्कर पूरा करने में कितना समय लेती है, चौबीस घंटे। और घूर्णन के समय काल को ही जो है पृथ्वी दिन कहा जाता है। यह पृथ्वी की दैनिक गति है। प्राचीन भारतीय थे खगोल शास्त्री आर्यभट्ट, इन्होंने बताया कि पृथ्वी गोल है और अपने अक्ष यानी एक्सिस पर घूर्णन यानी घूमती रहती है। पृथ्वी अगर घूर्णन न करे यानी वो जो है रोटेट ना करे तो क्या होगा, सूर्य के तरफ वाले भाग, पृथ्वी के भाग पर जो है हमेशा दिन रहेगा, है ना। अगर वो ऐसे नहीं घूमेगी एक्सिस पर पृथ्वी तो क्या होगा, जो सूर्य की तरफ वाला जो हिस्सा होगा वहाँ पर दिन रहेगा और जो दूर होगा वहाँ पर रात ही रहेगी। तो उस भाग में जो है गर्मी लगातार पड़ेगी जहाँ पर दिन होगा और दूसरे भाग में हमेशा अंधेरा रहेगा और पूरे समय ठंड पड़ेगी।
पृथ्वी की दूसरी गति जो सूर्य के चारों ओर अक्ष में होती है उसे परिक्रमण कहते हैं। और पृथ्वी जो है एक वर्ष या तीन सौ पैंसठ वन बाई फोर्थ, यानी आपको पता है तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं एक साल में, और लीप ईयर भी होता है, चार साल के बाद जो आता है लीप ईयर, है ना, तो तीन सौ छियासठ दिन उसमें होते हैं। तो सूर्य का एक चक्कर जो है वो तीन सौ पैंसठ दिन में लगाती है तथा सुविधा के लिए छः घंटे को उसमें नहीं जोड़ते हैं, यानी आपको पता है छः, छः चौका चौबीस, है ना, तो छः जो है ये हमारे चार चार घंटे होते, चार चार घंटे जो है एक्स्ट्रा होते हैं, ये लीप ईयर में जुड़ते हैं। तो ऐसे हो गया आपका लीप ईयर जो चार साल बाद आता है, ठीक है। चार वर्षों के प्रत्येक वर्षों के बचे हुए हैं ना, मैंने जैसे आपको बताया जो चार वर्ष के होते हैं, प्रत्येक वर्ष के जो छः घंटे होते हैं वो मिलकर क्या बनाते हैं, चौबीस घंटे। तो एक दिन फालतू हो गया तो छियासठ, तीन सौ छियासठ दिन इसलिए होते हैं उसमें, ठीक है। प्रत्येक चौथे वर्ष फरवरी माह अट्ठाईस के बदले उनतीस दिन का होता है और ऐसा वर्ष जो है तीन सौ छियासठ दिन उसमें होते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, लीप ईयर यानी लीप वर्ष। पृथ्वी दीर्घवृत्ताकार पथ पर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, वसंत, शरद ऋतुओं में बांटा जाता है। ऋतुओं में परिवर्तन जो है किस वजह से होता है, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है। 21 जून को उत्तरी गोलार्ध जो है सूर्य की तरफ झुका है। सन की जो रेजेज है वो कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं और 21 जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है 21 जून को। और पृथ्वी की इस अवस्था को उत्तर अयनांत कहते हैं। 22 दिसंबर को दक्षिणी ध्रुव के सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं जो किरणें हैं, और इसीलिए दक्षिणी गोलार्ध में लंबे दिन तथा छोटी रात वाली जो है ग्रीष्म ऋतु होती है। और इस ठीक इसके विपरीत जो है स्थिति उत्तरी गोलार्ध में होती है। पृथ्वी की इस अवस्था को क्या कहते हैं, दक्षिण अयनांत। ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्म ऋतु में जो है क्रिसमस मनाया जाता है, ये आपको याद रख लेना है। 21 मार्च 23 सितंबर को सूर्य की जो किरणें हैं वो विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं, इसीलिए पूरी पृथ्वी पर रात और दिन क्या होते हैं, बराबर होते हैं और इसे विषुव कहा जाता है। 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है यानी सर्दी होती है, जबकि दक्षिण गोलार्ध में वसंत ऋतु होती है। 21 मार्च को स्थिति जो है इसके विपरीत होती है, जबकि उत्तरी गोलार्ध में तो क्या होगी, वसंत ऋतु होगी और आपके दक्षिण गोलार्ध में क्या होगी, शरद ऋतु। यानी ये डेट्स जो दी हुई है ना, तेईस सितंबर वाली आपकी इक्कीस मार्च वाली, इसमें आपको याद रख लेना है, भूलना नहीं है। पृथ्वी के घूर्णन एवं परिक्रमण के कारण जो है दिन एवं रात तथा ऋतुओं में परिवर्तन होता है।
ठीक है, तो ये हमारा आज का चैप्टर था थर्ड, पृथ्वी की गतियाँ, और इसमें से काफ़ी पॉइंट्स आपके बनते हैं एग्जाम में। अपने नोट्स क्रिएट कीजिए। Thanks for watching my video. Do like, share and subscribe my YouTube channel. Till then, bye bye.